yash babu news, खबरें सुपरफास्ट। yash babu news.
उपायुक्त उत्तम सिंह ने निर्देश दिए हैं कि इंडियन ऑयल कारपोरेशन द्वारा खरीदी जाने वाली पराली का रेट तय करने के लिए जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी की अध्यक्षता में कमेटी गठित की जाए। स्वच्छ भारत मिशन हरियाणा के कार्यकारी वाइस चेयरमैन सुभाष चंद्र ने कहा कि भाजपा सरकार की हर नीति जनहितैषी है। प्रदेश व केंद्र की Modi सरकार ने अनेकों ऐसी जन कल्याणकारी योजनाएं बनाई जिनका सीधा लाभ जनता को मिल रहा है।
उपायुक्त सुशील सारवान ने जमाबंदियों और निशानदेही से संबंधित एक भी मामला नहीं रहना चाहिए लंबित। समाधान शिविर में उपायुक्त सुशील सारवान ने किया समस्याओं का समाधान। प्राचीन मुल्तान सभा Kurukshetra ने मनाया मुल्तान जोत महोत्सव। 11 अगस्त को सैकड़ों श्रद्धालुओं को हरिद्वार के लिए Subhash Sudha झंडी दिखाकर करेंगे रवाना।
इंद्री करनाल से पूर्व मंत्री कर्णदेव काम्बोज ने कहा कि हमारी सरकार ने किसानों को पिछले 10 सालों में बारह हजार करोड़ रुपयों का मुआवजा दिया। पिहोवा एसडीएम ने विभिन्न विभागों के अधिकारियों को कहा कि स्वतंत्रता दिवस समारोह के सफलतापूर्वक आयोजन में न रहे कोई कमी। भगवानदास कबीरपंथी ने कहा कि तीसरी बार फिर भाजपा सरकार सत्ता में आएगी, गांव में शहरों जैसी होगी सुख सुविधा।
yash babu news, खबरें सुपरफास्ट। yash babu news.